अगर आप घर में तुर्षी का प्लांट लगाना चाहते हैं और आपको ये समझ में नहीं आता कि हमको ये प्लांट किस दिल लगाए और कब लगाएं तो हमारा आज का जो वीडियो है वो एस्टो के हिसाब से सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको दी गई है तो जो हमारी देवी लक्ष्मी, तुल्सी में निबास करती है इसलिए घर की सुक्सान्ति और आठ्ठिक लाप के लिए लोग नेमित रूप से तुल्सी की पुजा करते हैं लेकिन आम दोर में तो सभी के घर में तुल्सी का प्लांट होता है मगर कभी तुलसी का प्लांट सूख जाए या फिर आपको नया पौधा लगाना है तो आपको तो सभी के मन में एक प्रशन जरूर उड़ता है कि तुलसी का पौधा लगाने का सबसे अच्छा दिन कौन सा होता है तो चलिए जान लेते हैं कि तुलसी का प्लांट घर में जो जोत्षचारी हैं हमने उनसे बात की तो उनका कहना है कि हर दिन ईश्वर के बनाए हुए हैं इसलिए हर दिन हर काम के लिए बहुत सुभ होता है मगर सास्तरों में कुछ बिसेश दिन बताए गए हैं जब तुलसी को लगाने का सूपल प्राप्त होता है तो तुलसी का पौधा हमको कब लगाना चाहिए चलिए इसके बारे में आपको बताते हैं तो धर्मिक सास्त्रों में तुलसी का पौधा लगाने के लिए सबसे अच्छा दिन कार्तिक मास बता गया है। यह महीना आमतोर पर हर वर्स अक्टूमबर से नवंबर के बीच पड़ता है। अगर आपको तुलसी का नया पौधा आपके घर में लगाना है तो इससे सुब दिन और कोई नहीं हो सकता। पंडित जी कहते हैं कि कार्तिक मास में भी गुरुवार का दिन तुलसी का पौधा लगाने के लिए सबसे अच्छा माना है। गुरुवार का दिन भगवान स्री विष्णू को अर्पित किया गया है और भगवान स्री कृष्ण को तुलसी अति पिरिये हैं और वे भगवान विष्णी अपता है। ऐसे में गुरुवार के दिन अदियाव घर में तुलसी का पौधा लगाते हैं तो आपको श्री विश्न भगवान की भी गिर्पा प्राप्त होगी। तो कार्टिक मास के अलावा अगर आप चैट मास में पढ़ने वाली नवरात्री में भी तुलसी का पौधा अपने घर में लगा सकते हैं और शुकुर्वार गुरुवार के दिन तुलसी के पौधे को घर लाएं इसका आप रोपड करें आपको बता दिन देवी लक्षमी को गया है और तुलसी को श्रीदेवी लक्षमी का अफतार माना गया है श्वरूप माना गया है इसके लिए बैज्यानेक लिहास से अगर आप लिहास से देखें तो अपरेल से जून तक के महीने में तुलसी का पौधा लगाया जा सकता है इस दौराने इसकी अच्छी जो तिस सास्तर के मुताबिक सनीवार के लिए नदियाब तुल्सी का पॉदा घर लाती है या उसे अपने घर के आगацना में लगाती है तो लमबे वक्त सै चली आ करें तो आर्थिक पोद का पोधा सॉंब़ार, बुद्धभार, रविवार और एक का दिसी ति ओ शूरिये यरूं चन्द ग्राइन के दिली कूल भी नहीं लगाना चाहिए,"आपको इस दिन तुलसी के पोधे को हाथ भी नहीं लगाना चाहिए," तक कि तुलसी के पोधे में रविवार के दिन जल भी नहीं चड़ाना चाहिए आप बागी हर दिन तुल्सी के पौधे में जल चड़ा सकते हैं मैसे तो तुल्सी की पत्ति को सूरियास्त के बाद नहीं तोड़ना चाहिए मगर इन विशेश दिनों में भी आप तुल्सी की पत्तियों को तोड़ने से बचें इन सभी के सा अगर आपको इस बात पर भी ध्यान देना होगा कि आपकी तुलसी का पोधा आप यदि घर में लगा रहें तो से हमेशा जो महुरत है अभी जीत महुरत में ही लगाएं आपको बता दें कि सुभा 11.25 से दोफेर 12.04 तक अभी जीत महुरत होता है उसमें आप तुलसी का पोध लगा सकती है हमारे द्वारा दी हुई जानकारी आपको जोगर अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को जादर शी जादर शेयर कीजिए और अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए देखते रहिए गार्निंग ब्लॉग हमारे जैनल को सब्सक्राइब करना ना भूल वीडियो